हे गाइज, आप सभी दोस्तों का बहुत बहुत स्वागत करते हैं हम आज के इस वीडियो में। यह वीडियो आप सभी दोस्तों के लिए बहुत ही ज़्यादा खास और इंटरेस्टिंग होने वाली है, क्योंकि इस वीडियो में आप सभी दोस्त देने वाले हैं Hindi Subsidiary का Live Test. जी हाँ दोस्तों, या सेट संख्या वन रहेगा या सेट संख्या वन रहेगा, दो सेट लिया जाएगा एग्जाम से पहले। ठीक है दोस्तों, तो आप दोनों सेट में शामिल जरूर से ज़रूर होइएगा, आपको अनुभव हो जाएगा कि आपका कितना सही हो रहा है। ठीक है दोस्तों, तो हम इस वीडियो में आप सभी दोस्तों को बताने वाले हैं Hindi Subsidiary का Live Test है। आप एल एल कहिए या सौ मार्क्स का हिंदी कहिए, जिसका पंद्रह तारीख को एग्जाम है, उसका यह वीडियो है। ठीक है दोस्तों, तो चलिए आप सभी दोस्तों ज़्यादा बात न करते हुए सीधे Live Test की तरफ हम बढ़ते हैं और आप सभी दोस्तों को इसका सोल्यूशन देते हुए बताते हैं। ठीक है दोस्तों, तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को आप सभी दोस्तों के जोरदार पर। ठीक है दोस्तों, चलिए चलिए देखते हैं फर्स्ट जो क्वेश्चन है। फर्स्ट जो क्वेश्चन आपके सामने यह रहा, विद्यापति का जन्म कब हुआ था। ठीक है दोस्तों, विद्यापति का जन्म कब हुआ था? ऑप्शन एक में दिया हुआ है तेरह सौ पचास, बी तेरह सौ इक्यावन और सी तेरह सौ पैंसठ और डी इनमें से कोई नहीं। आप एक दो तीन यहाँ पे लिखा हुआ है, आप ए बी सी के भी तरह से आप इसे डिनोट कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, आपके ऊपर रहेगा। इसे वन टू थ्री फोर के तरफ लिखा गया है, आप ए बी सी तरह जैसे एग्जाम में आता है उसे भी आप मैंने समझ लीजिएगा। ठीक है दोस्तों, तो क्या होगा इसका उत्तर आप जरूर से जरूर कमेंट बॉक्स में जवाब दीजिए। चलिए हम एक बार और बार इसका हम क्वेश्चन को रिपीट कर देते हैं ताकि आप सभी दोस्तों को समझ समय थोड़ा ज़्यादा मिल जाए। ठीक है, तो जो क्वेश्चन था विद्यापति का जन्म कब हुआ था। ठीक है, तो ऑप्शन एक में दिया हुआ है तेरह सौ पचास, दो में दिया हुआ है तेरह सौ इक्यावन, तीन में दिया हुआ है तेरह सौ पैंसठ और चार में दिया हुआ है इनमें से कोई नहीं। जल्दी जल्दी कमेंट बॉक्स में आप सभी दोस्त इसका जवाब दीजिए। ठीक है, चलिए चलिए हम इसका अब आंसर बता देते हैं क्योंकि टाइम ज़्यादा लग जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो एक का जो करेक्ट उत्तर होगा आपका तेरह सौ इक्यावन ईस्वी होगा, जो बी में है। ठीक है, बी नंबर बिल्कुल राइट उत्तर है। ठीक है, चलिए अब दो नंबर क्वेश्चन को हम देखते हैं। ठीक है, दो नंबर ये रहा आप सभी दोस्तों के सामने दो नंबर क्वेश्चन, जो कि एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही वीवीआई क्वेश्चन है। पुरुष परीक्षा की रचना किसने किया है? एक और बार हम रिपीट कर देते हैं, पुरुष परीक्षा की रचना किसने किया है? ऑप्शन एक विद्यापति, ऑप्शन दो कबीरदास, ऑप्शन तीन सूरदास, ऑप्शन चार तुलसीदास। जल्दी जल्दी से कमेंट बॉक्स में आप सभी दोस्त इसका आंसर दीजिए, कौन कौन सा सही है। एक और बार हम रिपीट कर देते हैं क्वेश्चन को, हर क्वेश्चन को हम दो दो बार पढ़ेंगे क्योंकि आपके पास टाइम भी मिल जाएगा। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर दो, पुरुष परीक्षा की रचना किसने किया है?
तो किसने किया है? ऑप्शन एक विद्यापति, ऑप्शन दो कबीरदास, ऑप्शन तीन सूरदास, ऑप्शन चार तुलसीदास। ठीक है, तो इसका उत्तर आप सब कमेंट बॉक्स में जवाब दे दिया है। चलिए हम इसका उत्तर बता देते हैं। तो तीन का दो का करेक्ट उत्तर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए विद्यापति। क्या होगा राइट उत्तर? विद्यापति होगा राइट उत्तर। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं और तीन नंबर क्वेश्चन को हम देखते हैं। ठीक है, ये रहा आप सभी दोस्तों के सामने तीन नंबर क्वेश्चन। तीन नंबर क्वेश्चन में कह रहा है कुरुक्षेत्र दिनकर जी की क्या है? दिनकर मतलब आप जानते हैं। ठीक है, ऑप्शन एक में दिया हुआ है काव्य, दो में दिया हुआ है नाटक, तीन में दिया हुआ है उपन्यास और चार में दिया हुआ है इनमें से कोई नहीं। तो तीन का क्या उत्तर होगा आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर से ज़रूर बताइए। चलिए हम एक और बार इस क्वेश्चन को रिपीट कर देते हैं। कुरुक्षेत्र दिनकर जी की क्या है? ऑप्शन एक में काव्य, ऑप्शन दो में नाटक, ऑप्शन तीन में उपन्यास और ऑप्शन चार में इनमें से कोई नहीं। तो इसका करेक्ट उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक काव्य है। क्या है दोस्तों? काव्य है। ठीक है, चलिए अब चार नंबर क्वेश्चन को भी देख लेते हैं। तो चार नंबर क्वेश्चन यह रहा आप सभी दोस्तों के सामने। चार नंबर क्वेश्चन में कह रहा है सुमित्रानंद पंत का जन्म कहाँ हुआ था? जी हाँ दोस्तों, सुमित्रानंद पंत का जन्म कहाँ हुआ था? ऑप्शन एक मथुरा, ऑप्शन दो आगरा, ऑप्शन तीन कौसानी, ऑप्शन चार इनमें से कोई नहीं। तो आप सभी दोस्त कमेंट बॉक्स में इसका जवाब जरूर से ज़रूर दीजिए। चलिए हम एक और बार इस क्वेश्चन को रिपीट कर देते हैं। चौथे नंबर क्वेश्चन कर रहा है सुमित्रानंद पंत का जन्म कहाँ हुआ था? ऑप्शन एक मथुरा, ऑप्शन दो आगरा, ऑप्शन तीन कौसानी, ऑप्शन चार इनमें से कोई नहीं। तो इसका भी उत्तर आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर से ज़रूर दे दीजिए। चार का जो कि करेक्ट उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीन कौसानी में हुआ था सुमित्रानंद पंत का जन्म। चलिए पांचवें नंबर क्वेश्चन को देख लेते हैं। रामधारी सिंह दिनकर को पद्म भूषण की उपाधि कब मिली? जी हाँ दोस्तों, रामधारी सिंह दिनकर को पद्म भूषण की उपाधि कब मिली? जब मैंने सेट तैयार कराया गया था तो उसमें भी मैंने बताया था कि अभी भी आई क्वेश्चन है, इसको आप नोट डाउन कर लीजिए, अच्छा है एग्जाम के क्वेश्चन के लिए। ठीक है, चलिए इसका आंसर में दिया हुआ है ऑप्शन एक में दिया है उन्नीस सौ पचास ईस्वी, दो में दिया है उन्नीस सौ पचपन ईस्वी, तीन में दिया हुआ है उन्नीस सौ सत्तावन ईस्वी और चार में दिया हुआ है उन्नीस सौ उनसठ ईस्वी। जी हाँ दोस्तों, उन्नीस सौ उनसठ ईस्वी। तो इसका भी उत्तर आप कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए कि इसका एक दो तीन चार में से कौन करेक्ट उत्तर है। चलिए हम एक और बार इस क्वेश्चन को रिपीट कर देते हैं। रामधारी सिंह दिनकर को पद्म भूषण की उपाधि कब मिली? ऑप्शन एक उन्नीस सौ पचास, ऑप्शन दो उन्नीस सौ पचपन, ऑप्शन तीन उन्नीस सौ सत्तावन, ऑप्शन डी उन्नीस सौ उनसठ।
तो क्या होगा करेक्ट उत्तर? तो पाँच का करेक्ट उत्तर आपका ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। उन्नीस सौ उनसठ ईस्वी में पद्म भूषण की उपाधि मिली रामधारी सिंह दिनकर को। ऑप्शन नंबर चार करेक्ट उत्तर है। चलिए क्वेश्चन नंबर छः को हम देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर छः में कह रहा है विद्यापति किस कालखंड के कवि है? जी हाँ दोस्तों, विद्यापति किस कालखंड के कवि है? आदिकाल, दो में भक्तिकाल, तीन में रीतिकाल, चार में आधुनिक काल। जी हाँ दोस्तों, आधुनिक काल। तो क्या क्या होगा उत्तर आप कमेंट बॉक्स में तब तक जवाब दीजिए। चलिए हम एक और बार इस क्वेश्चन को रिपीट कर देते हैं दोस्तों। क्वेश्चन नंबर छः है, विद्यापति किस कालखंड के कवि है? तो किस कालखंड के कवि है? ऑप्शन एक आदिकाल, ऑप्शन दो भक्तिकाल, ऑप्शन तीन रीतिकाल, ऑप्शन चार आधुनिक काल। तो क्या होगा उत्तर? तो क्वेश्चन नंबर छः का करेक्ट उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए, आदिकाल के कवि है। किस कालखंड के? आदिकाल के कवि है, ठीक है, विद्यापति। चलिए अब सातवें नंबर क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। सातवें नंबर क्वेश्चन में कह रहा है दोस्तों, शैतान का प्रतीक किसे माना गया है? शैतान का प्रतीक किसे माना गया है दोस्तों? ऑप्शन एक में दिया हुआ है अलाउद्दीन को, ऑप्शन दो राघव चेतन को, ऑप्शन तीन हीरामन को, ऑप्शन चार इनमें से कोई नहीं। तो किसको माना गया है शैतान का प्रतीक? आप कमेंट बॉक्स में जरूर से जरूर बताइए इसका उत्तर क्या होगा। तब तक हम एक और बार इस क्वेश्चन को रिपीट कर देते हैं। क्वेश्चन नंबर सात कह रहा है शैतान का प्रतीक किसे माना गया है? ऑप्शन एक अलाउद्दीन को, ऑप्शन दो राघव चेतन को, ऑप्शन तीन हीरामन को, ऑप्शन चार इनमें से कोई नहीं। तो क्या होगा उत्तर? सात का करेक्ट उत्तर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, राघव चेतन को। किसको कहा गया है? राघव चेतन को शैतान का प्रतीक माना गया है। चलिए आगे बढ़ते हैं और आठवें नंबर क्वेश्चन को देखते हैं। पद्मावत में कितने सर्ग है? जी हाँ दोस्तों, पद्मावत में कितने सर्ग है? ऑप्शन एक चालीस, ऑप्शन बी ऑप्शन दो पचास, ऑप्शन तीन पचपन, ऑप्शन चार संतावन। तो आप कमेंट बॉक्स में जवाब दीजिए इसका क्या उत्तर होगा। एक होगा कि दो होगा कि तीन होगा कि चार होगा, ठीक है। चलिए हम इसका उत्तर ही बता देते हैं क्या होगा, तब तक आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर से ज़रूर बता दीजिए क्या होगा दोस्तों। आठ का करेक्ट उत्तर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, संतावन सर्ग है पद्मावत में, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं और क्वेश्चन नंबर नाइन को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन में कह रहा है वाणी का डिटेक्टर किनको कहा गया है दोस्तों? किनको कहा गया है वाणी का डिटेक्टर?
ऑप्शन ए विद्यापति, ऑप्शन दो अमीर खुसरो को, ऑप्शन तीन कबीर को, ऑप्शन चार रैदास को। क्या होगा उत्तर आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर से ज़रूर बताइए। तब तक हम एक और बार इस क्वेश्चन को पढ़ देते हैं और यह वीवीआई क्वेश्चन है। वाणी का डिटेक्टर किनको कहा गया है? किनको कहा गया है? ऑप्शन एक विद्यापति को, ऑप्शन दो अमीर खुसरो को, ऑप्शन तीन कबीर को, ऑप्शन चार रैदास को। तो नौ का करेक्ट उत्तर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, कबीर को कहा जाता है वाणी का डिटेक्टर। किसको कहा जाता है दोस्तों? कबीरदास को कहा जाता है वाणी का डिटेक्टर। चलिए अब दसवें नंबर क्वेश्चन को देखते हैं। दसवें नंबर क्वेश्चन में कह रहा है दोस्तों, बीजक किसकी रचना है? बीजक किसकी रचना है? ऑप्शन एक सुमित्रानंद पंत, ऑप्शन दो बिहारीलाल, ऑप्शन तीन कबीरदास, ऑप्शन चार रामधारी सिंह दिनकर। तो इसका क्या उत्तर होगा आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर से ज़रूर बताइए। तब तक हम अपने बारे में कुछ बता देते हैं आप सभी दोस्तों को। जी हाँ दोस्तों, आप सभी दोस्त देख रहे हैं Tech RTA चैनल। यार चैनल पर पहली बार आप सभी दोस्त आए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और आप सभी दोस्तों को कोई भी क्वेश्चन से रिलेटेड या कोई भी प्रॉब्लम है तो आप हमसे डायरेक्ट बात कर सकते हैं। मेरा व्हाट्सअप नंबर है six two six two eight four five nine five six one nine, यह मेरा व्हाट्सअप नंबर है। एक और बार हम रिपीट कर देते हैं, तब तक आप क्वेश्चन नंबर दस का जवाब दीजिए। Six two eight four five nine five six one nine, यह मेरा व्हाट्सअप नंबर है। आपको क्वेश्चन से रिलेटेड या एग्जाम से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम है तो आप हमसे डायरेक्ट बात कर सकते हैं या प्रॉब्लम को, समस्या को समाधान करा सकते हैं। ठीक है, तो आप मेरा व्हाट्सअप नंबर सेव कर लीजिए। और एक और बात, आपका एग्ज़ाम समाप्त होते हैं पंद्रह तारीख का आपका एग्ज़ाम समाप्त होगा, तो आप इस नंबर पे, इस व्हाट्सअप नंबर पे आप अपने क्वेश्चन का स्कैन कर पीडीएफ बनाकर मेरे व्हाट्सअप नंबर पर भेज दीजिएगा, तब उसका सॉल्यूशन आपको दे दिया जाएगा कि आपका कितना सही हुआ है। ठीक है, तब तक आप हमको मालूम है कि क्वेश्चन नंबर दस का जवाब दे दिए हैं। चलिए हम बता देते हैं क्वेश्चन नंबर दस का क्या उत्तर होगा। तो क्वेश्चन नंबर दस का क्या उत्तर होगा दोस्तों? क्वेश्चन नंबर दस का करेक्ट उत्तर ऑप्शन नंबर सी है, कबीरदास को, कबीरदास ने रैदास बीजक की रचना किया है। ठीक है, चलिए अब क्वेश्चन नंबर हम ग्यारह नंबर को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर ग्यारह को हम देखते हैं। ठीक है दोस्तों, तो क्वेश्चन नंबर ग्यारह कह रहा है, यहाँ पर देखिए दोस्तों ग्यारह नंबर क्वेश्चन, माया का प्रतीक किसे माना गया है? ऑप्शन एक गंधर्व सेन, ऑप्शन दो रतन सेन, ऑप्शन तीन अलाउद्दीन को, ऑप्शन चार इनमें से कोई नहीं। तो किसे माना गया है? एक और बार हम रिपीट कर देते हैं, तब तक आप कमेंट बॉक्स में इसका जवाब दीजिए कि क्या होगा। क्वेश्चन नंबर ग्यारह कह रहा है माया का प्रतीक किसे माना गया है? ऑप्शन एक गंधर्व सेन, ऑप्शन दो रतन सेन, ऑप्शन तीन अलाउद्दीन, ऑप्शन चार इनमें से कोई नहीं। तो क्या उत्तर होगा दोस्तों? कमेंट बॉक्स में जवाब दे दिए हैं तो ठीक है, चलिए जान लेते हैं इसका उत्तर। क्वेश्चन नंबर ग्यारह का करेक्ट उत्तर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, अलाउद्दीन को। किसको? अलाउद्दीन को माया का प्रतीक कहा जाता है। चलिए क्वेश्चन नंबर बारह को हम देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर बारह दोस्तों कह रहा है, क्वेश्चन नंबर बारह में कह रहा है सूरदास किस काल के कवि है? तो किस काल के कवि है दोस्तों? ऑप्शन एक आदिकाल, ऑप्शन दो भक्तिकाल, ऑप्शन तीन रीतिकाल, ऑप्शन चार आधुनिक काल। तो क्या होगा उत्तर दोस्तों? क्वेश्चन नंबर बारह का, क्वेश्चन नंबर बारह का करेक्ट उत्तर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, ऑप्शन नंबर दो हो जाएगा भक्ति काल। किस काल के कवि है? भक्ति काल के कवि है सूरदास। चलिए अब आगे बढ़ते हैं और क्वेश्चन नंबर तेरह को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर तेरह में कह रहा है कुरुक्षेत्र का प्रकाशन कब हुआ था? वीवीआई क्वेश्चन है। कुरुक्षेत्र का प्रकाशन कब हुआ था? ऑप्शन एक में उन्नीस सौ बयालीस दिया हुआ है, ऑप्शन दो उन्नीस सौ पैंतालीस, ऑप्शन तीन उन्नीस सौ छियालीस, ऑप्शन चार उन्नीस सौ पचास। दोस्तों इसका उत्तर आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर से ज़रूर बताइए कि कितना आपका हुआ, ठीक है, एक दो तीन चार, ठीक है। चलिए हम एक और बार इस क्वेश्चन को रिपीट कर देते हैं। कुरुक्षेत्र का प्रकाशन कब हुआ? ऑप्शन एक उन्नीस सौ बयालीस, ऑप्शन दो उन्नीस सौ पैंतालीस, ऑप्शन तीन उन्नीस सौ छियालीस, ऑप्शन चार उन्नीस सौ पचास। तो क्वेश्चन नंबर तेरह का करेक्ट उत्तर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, उन्नीस सौ छियालीस ईस्वी में कुरुक्षेत्र का प्रकाशन हुआ। चलिए आगे बढ़ते हैं और क्वेश्चन नंबर चौदह का उत्तर देखते हैं। क्वेश्चन नंबर चौदह कह रहा है बलि की खेती किसकी रचना है? बलि की खेती किसकी रचना है दोस्तों? ऑप्शन एक Surdas, option B Sumitranandan Pant, option तीन विद्यापति, ऑप्शन चार रामधारी सिंह दिनकर। तो क्या होगा उत्तर? आप कमेंट बॉक्स में तब तक जवाब दीजिए, तब तक हम एक और बार इस क्वेश्चन को रिपीट कर देते हैं। क्वेश्चन नंबर चौदह कह रहा है बलि की खेती किसकी रचना है? ऑप्शन एक के सूरदास, ऑप्शन दो सुमित्रानंदन पंत, ऑप्शन तीन विद्यापति, ऑप्शन चार रामधारी सिंह दिनकर। तो क्वेश्चन नंबर चौदह का करेक्ट उत्तर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, रामधारी सिंह दिनकर ने बलि की खेती की रचना किया है। चलिए क्वेश्चन नंबर पंद्रह को हम देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर पंद्रह कह रहा है महादेवी वर्मा का जन्म कब हुआ था? महादेवी वर्मा का जन्म कब हुआ था? ऑप्शन एक उन्नीस सौ पचास ईस्वी, उन्नीस सौ पाँच ईस्वी, ऑप्शन दो उन्नीस सौ सात ईस्वी, ऑप्शन तीन उन्नीस सौ दस ईस्वी, ऑप्शन चार उन्नीस सौ ग्यारह ईस्वी। तो क्या उत्तर होगा आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर से ज़रूर बताइए। तब तक हम कुछ बारे में बता देते हैं। तो आपका एग्ज़ाम समाप्त होते हैं, जी हाँ दोस्तों, आपका एग्ज़ाम समाप्त होते हैं इस चैनल पे, इस चैनल पे टेंथ और ट्वेल्थ वालों के लिए, जी हाँ दोस्तों, टेंथ और ट्वेल्थ वालों के लिए ज़बरदस्त तरीके से क्लास चलाया जाएगा, उनको वीवीआई के तौर पर तैयारी कराया जाएगा। जिस भी दोस्तों को, जिस भी भाई बहन को अगर क्लास लेना है आप उनसे संपर्क करा दीजिएगा, आप लिंक शेयर कर दीजिएगा। जी हाँ दोस्तों, आपका एग्ज़ाम समाप्त होते ही इस चैनल पे टेंथ और ट्वेल्थ वालों के लिए ज़बरदस्त तरीके से क्लास चलाया जाएगा। तो आपके रिलेशन के कोई भी भाई बंधु सिस्टर दोस्त जो भी पढ़ते होंगे तो आप उनको ये लिंक भेज दीजिएगा, वीडियो का लिंक भेज दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करा दीजिएगा। मैं इतना मेहनत आप सभी दोस्तों के लिए कर रहा हूँ, तो आप सभी दोस्त मेरे लिए एक काम ज़रूर से ज़रूर कीजिएगा कि आप अपने रिलेशन के जो भी दोस्त भाई बहन बंधु होंगे उनको चैनल को सब्सक्राइब करा दीजिएगा, ठीक है। इतना ही हमारे लिए काफ़ी है। और किसी को भी कोई भी डाउट हो तो आप मेरा व्हाट्सअप नंबर, चलिए हम अपने व्हाट्सअप नंबर को भी यहाँ पे लिख देते हैं, तो आप हमसे व्हाट्सअप नंबर पे डायरेक्ट बात कर सकते हैं, कोई भी प्रॉब्लम हो रहा है तो। मेरा व्हाट्सअप नंबर है six two eight four five nine five six और वन नाइन। यह मेरा व्हाट्सअप नंबर, आपका कोई भी डाउट हो तो हमसे डायरेक्ट बात कर सकते हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर पंद्रह का जो कि करेक्ट उत्तर हम बता देते हैं। क्वेश्चन नंबर पंद्रह का महादेवी वर्मा का जन्म कब हुआ था, तो क्या होगा? पंद्रह का करेक्ट उत्तर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, उन्नीस सौ ग्यारह ईस्वी में महादेवी वर्मा का जन्म हुआ था। चलिए क्वेश्चन नंबर सोलह को हम देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर सोलह कह रहा है यामा किसकी रचना है दोस्तों, किसकी रचना है? ऑप्शन एक महादेवी वर्मा, दो रामधारी सिंह दिनकर, ऑप्शन तीन विद्यापति, ऑप्शन चार सुमित्रानंद पंत। क्या होगा उत्तर कमेंट बॉक्स में जरूर से जरूर बताइए। तब तक हम एक और बार इस क्वेश्चन को रिपीट कर देते हैं। यामा किसकी रचना है? ऑप्शन एक महादेवी वर्मा, ऑप्शन दो रामधारी सिंह दिनकर, ऑप्शन तीन विद्यापति, ऑप्शन चार सुमित्रानंद पंत। तो क्वेश्चन नंबर सोलह का करेक्ट उत्तर ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, महादेवी वर्मा। किसकी रचना है? महादेवी वर्मा की रचना है। इसमें टोटल क्वेश्चन दोस्तों बीस क्वेश्चन का आपको सेट तैयार कराया गया और इसमें वो बीस क्वेश्चन का आपका टेस्ट लिया जाएगा। और आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर से ज़रूर बताइएगा कि आपका टोटल बीस में से कितना सही हुआ है, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर सत्रह को हम देख लेते हैं दोस्तों।
क्वेश्चन नंबर सत्रह कह रहा है, निहार का प्रकाशन कब हुआ था? कब हुआ था? ऑप्शन एक उन्नीस सौ छब्बीस ईस्वी, ऑप्शन दो उन्नीस सौ तीस ईस्वी, ऑप्शन तीन उन्नीस सौ छत्तीस ईस्वी, ऑप्शन डी उन्नीस ऑप्शन चार उन्नीस सौ चालीस ईस्वी। तो क्या होगा उत्तर आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर से ज़रूर बताइए। तब तक हम एक और बार इस क्वेश्चन को पढ़ देते हैं। निहार का प्रकाशन कब हुआ था? ऑप्शन एक उन्नीस सौ छब्बीस, दो उन्नीस सौ तीस, तीन उन्नीस सौ छत्तीस, चार उन्नीस सौ चालीस। तो क्वेश्चन नंबर सत्रह का करेक्ट उत्तर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, ऑप्शन नंबर दो हो जाएगा। उन्नीस सौ तीस ईस्वी में निहार का प्रकाशन हुआ था। चलिए क्वेश्चन नंबर अठारह को हम देखते हैं। क्वेश्चन नंबर अठारह कह रहा है, सुमित्रानंद पंत का निधन कब हो गया? ऑप्शन एक उन्नीस सौ सतहत्तर, बी उन्नीस सौ अठहत्तर, तीन उन्नीस सौ उनासी, चार उन्नीस सौ अस्सी। तो क्या उत्तर होगा दोस्तों आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर से ज़रूर बताइए। चलिए हम एक और बार इस क्वेश्चन को रिपीट कर देते हैं। सुमित्रानंद पंत का निधन कब हो गया? ऑप्शन एक उन्नीस सौ सतहत्तर, ऑप्शन दो उन्नीस सौ अठहत्तर, ऑप्शन तीन उन्नीस सौ उनासी, ऑप्शन चार उन्नीस सौ अस्सी। तो क्वेश्चन नंबर अठारह का करेक्ट उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक उन्नीस सौ सतहत्तर। क्या होगा दोस्तों? उन्नीस सौ सतहत्तर उत्तर होगा। चलिए क्वेश्चन नंबर उन्नीस जो कि आज का सेकेंड लास्ट क्वेश्चन है Live Test का दोस्तों। क्वेश्चन नंबर उन्नीस कह रहा है, भारत दुर्दशा किसकी रचना है? ऑप्शन एक सुमित्रानंद पंत, दो में महादेवी वर्मा, तीन में भारतेंदु हरिश्चंद्र और चार में मैथिली शरण गुप्त। क्या होगा उत्तर दोस्तों आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर से ज़रूर बताइए। चलिए हम एक और बार इस क्वेश्चन को पढ़ते हैं, पढ़ते नहीं कुछ बता देते हैं कि इतना अगर आप सब जो टेस्ट दे रहे हैं तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर से ज़रूर बताइए कि आपका टोटल बीस में से कितना सही हुआ है। और जो भी दोस्त वीडियो को देख रहे हैं यार वीडियो को लाइक कर दे, चैनल को सब्सक्राइब कर दे ऐसे ही वीडियो पाने के लिए। ठीक है दोस्तों, इतना काम आप ज़रूर से ज़रूर कीजिएगा। चलिए हम क्वेश्चन नंबर उन्नीस का जो कि करेक्ट उत्तर क्या होगा हम एक बार क्वेश्चन पढ़कर बता देते हैं। भारत दुर्दशा किसकी रचना है? ऑप्शन एक सुमित्रानंद पंत, ऑप्शन दो महादेवी वर्मा, ऑप्शन तीन भारतेंदु हरिश्चंद्र और ऑप्शन चार मैथिली शरण गुप्त। तो क्या होगा उत्तर दोस्तों? क्वेश्चन नंबर उन्नीस का करेक्ट उत्तर ऑप्शन नंबर सी है, भारतेंदु हरिश्चंद्र की रचना है भारत दुर्दशा। ठीक है, चलिए आज का लास्ट क्वेश्चन देखते हैं जो कि क्वेश्चन नंबर बीस है। क्वेश्चन नंबर बीस में कह रहा है दोस्तों, मैथिली शरण गुप्त की मौलिक रचनाएं कितनी है? तो कितने हैं दोस्तों? ऑप्शन एक में दिया हुआ है बीस, ऑप्शन दो में दिया हुआ है तीस, ऑप्शन तीन में दिया हुआ है तैंतालीस, ऑप्शन चार में दिया हुआ है पचास। तो क्या होगा उत्तर दोस्तों आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर से ज़रूर बताइए और आपका कितना सही हुआ कमेंट बॉक्स में ज़रूर से ज़रूर बताइएगा। ठीक है, तो चलिए हम इसका उत्तर बता देते हैं। तब तक आप वीडियो को लाइक कर दें, चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें। और एक और बात, क्या आप सभी दोस्तों को भी अगला टेस्ट है सेट संख्या टू।
अगर आप सभी दोस्तों को अगला टेस्ट में भी शामिल होना है तो आप कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि सर एक और टेस्ट हमारा ले लीजिए क्योंकि एग्जाम पास में है, तो आप कमेंट करेंगे तो सेट टू भी तैयार कराया जाएगा। ठीक है, चलिए हम इसका उत्तर बता देते हैं और इस पार्ट को यहीं पे अंत करेंगे इस Live Test को। क्वेश्चन नंबर बीस का करेक्ट उत्तर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा दोस्तों तैंतालीस। कितना होगा? ऑप्शन नंबर तीन होगा करेक्ट उत्तर। तैंतालीस मौलिक रचनाएं, कितनी? तैंतालीस। ठीक है, क्वेश्चन नंबर बीस का करेक्ट उत्तर ऑप्शन नंबर तीन हो गया। एक से लेकर बीस तक हमने Live Test लिया है, आपका कितना सही हुआ कमेंट बॉक्स में जरूर से जरूर बताइएगा। चलिए हम इस Live Test को यहीं पे समाप्त करते हैं। मिलते हैं आप सभी दोस्तों के कमेंट के अनुसार वीडियो लेकर के Live Test चाहिए कि नहीं, अगर चाहिए तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। चलिए मिलते हैं आप सभी दोस्तों के कमेंट के अनुसार वीडियो लेकर, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।